हाई एल्वांग, वेरी गूट एंट फैस्ट, गूट मॉनिंग टू आल माई यूट्यूब फैमिली, स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए ब्लॉग में, आज ब्लॉग की सुर्वात कर रहा हूँ, बहुत ही भैतरी इंत्रिके से, नेचर के बिल्कुल करीब लेकर चला गय तो आप लोग भी इंजुए कि जिए इस फिल्वारी को हमारी बिट्यरानी के साथ, और आप लोगों के लिए आज के ब्लॉग में, अपने ताउजी के घर को शेयर करूँगा, तो यह ही कंटिन्यू बने रहेगा हमारे आज के ब्लॉग में, और ब्लॉग अच्छा लगे, तो लाइक और शेयर करना तो बनता ही है, तो यह है हमारा घर और हमारे घर की बांडरी होती है, यहां तक खतम, और यहां से होता है मेरे ताउजी का घर स्टार्ट, तो आज आप सभी लोगों के साथ, मैं फरस्ट राइम अपने यूट्यूब चैनल पर अपने ताउजी का आलिशान घर दिखाने वाला हूँ आप लोगों को, तो इस साइड सबसे पहले में में दिखाऊँ, तो इनके हैं दो बेटे मेरे दो भाई हैं, जो सुरू में ही देखिए, यह बॉस्रूम है, और आप करते हैं सुरू आते, तो यह भी आप लोगों के इसलिए दिखाया क् आप लोगों ने कमेंट करके पूछ लेना था, क्योंकि यह जो एक कमरे की तरह दिख रहा है यह आपने बताया नहीं क्या चीज़ है, तो सबसे पहले जब जो चीज आ रही है, उसी को ही मैं कवर कर रहा हूँ, यह वास्रूम है, और कफी बड़ा वास्रूम में है, देखि आप यहां पर, और एक फ्रंट लुक घर की कुछ इस तरह की बन रही है, तो चले पहले आंगन को ही कवर कर लेते हैं, इन्होंने बहुत ही अच्छे से मैंटेन किया हुआ है हर एक चीज को, तो देखिए एक आहम का पेड लगाया हुआ है यहां पर, और यह देखिए फू अलदस्ता ही रख दिया हो, और कपड़े भी सुखने के लिए डाले हुआ है इन्होंने, हर चीज को काफी अच्छे से बनाया हुआ है इन्होंने, यह है हमारा गेहूं का बड़ा सा खेत, सबसे बड़ा खेत है यह हमारा, तो यहां से स्टार्ट होता है, और अभी यह जितना यहां तक दिखाया, उतना ही आगे तक है भी, और साथ के साथ देखिए, एक और वास्णूम है यहां पर, और यह देख सकते हैं, और यह ताव जी का खेत है, और यह निचे बाला देखिए, जैसे में आप लोगों बोरा था, अभी हाफ ही कब हुआ थे यहां त पाके थे और बहुच ओड़ा, तो हमारे ताव जी के हैं दो बेटे, तो दोनों बेटों के लिए अलगलग सैट बनाए हुए है, देखिए, बीच में यह गैलरी है, तो गैलरी के इस साइट को देखिए, एक बेटे को दिया हुआ है, और दूसरी साइट दूसरे बेटे को और अंदर से भी मैं आप लोगों को थोड़ा सा दिखाऊ हूँ, तो यह देखिए, बहुत ही प्यारे, हर चीज को सोच समझ कर बनाया हुआ है, यह देखिए, कितना अच्छा, साप सुत्रा हर एक चीज मेंटेन करके रखी हुई है, यह तावजी के चोटे बेटे हैं, और यह मंडी में कारे रथ हैं, डी सी ओफिस में, अब चलते हैं यहां से बाहर, बाहर देखिए, बाहर भी यह देखिए, बड़े वेरंडे के साथ एक और साइट को वेरंडा है, और यहां पे लगे हुए ताले, क्यूंकि जो भाई भी गहर हैं, सभी अभी बाहर ही हैं, कोई यह लेखिए, देख सकते हैं आप, यह तो मैं आप लोगों को दिखा देता, और जो मेरे बड़े भाई हैं, ताओ जी के बड़े बेटे, वो डिल्ली में है, और वो डिल्ली में है, और वो सब इंस्पेक्टर में भागती हुए से, CRPF में, तो जब ताले लगे हुए हैं, यहां पर मैं कुछ नहीं दिखा सकता, आप लोगों को इतना ही दिखाया, लेकिन जिस तरह से यह वाला सैट में आप लोगों को दिखाया, विल्कुल सेम ही उसी तरह, राइट साइट में भी बड़े भाई का है, और चलते हैं उपर, उपर लेट साइट से शुरू करते है तो एक रूम इस साइट को है इनका, तो रूम तो बहुचाता है नहीं और परसन इतने है नी घर में, तो खाली पड़े रहते हैं कमरे, और यहां पे एक फ्रीज रखा हुआ है इनोंने, इसके साथ में एक और रूम है, और इसमें भी ताला लगा हुआ है, चलिए कोई बा मैं आपको दिखा दूँगा, और यह देखिये इनका किचन, और गैस तो ही है, वाकी चुला भी है, क्योंकि हमारे यहां पर मैक्सिम्म खाना चुले के उपर ही बनता है, आप लोगों ने हमारे घर में भी देखा होगा, और उपर देखिये, छथ लकडी ही है, और यहां प बगरा भी स्टोर की जाती है, विंटर्स बगरा के टाइम में, और किचन के बाहर देखिये, यह हो जाता है, रोड स्टार्ट, और यह हमारा घर है, और साथ क्या थोड़ा सा आप लोगों को किचन भी दिख रहा होगा, हमारा, और यह देखिये, कीचन के साथ में, यह इस साइर को रूम है, और यहां से देखिये, डिलिवरी हो जाती है, फूड बगरा की, इसलिए तो यहां पर रखा होगा था पहले, डैनिंग टेवला भी हटा दिया है, क्योंकि गर्मी बहुत जादा है, तो अब बाहर लगा दिया और यह तो खाली रहता है, कोई भी नहीं है यहां पर, इसलिए इस तरह से राशन बगरा और जो भी स्टोरिज बगरा के लिए यूज कर देखिये, लेकिन बैट देखिये, जैसे आप लोगन देखा हर एक रूम में है, उतने परसन नहीं है, जितने जादा कम रहे हैं, ले देखिये, यह थोड़ा सा भी ओल्ड उसमें है, पुराना होता था यह, तो यहां पर चुला है, देखिये, लकड़ी वाला, और उसके बाद उपर भी मैं आप लोगों को दिखा दूँ, इनके घर की छट, तो चट पर पहुंसती ही, जो इनका कीचन है, उसकी यह टॉप है और यहां से दिखता है हमारा पूरा काओं, और यह है हमारा बढ़ा केट जिसके में बात कर रहा था, तो यहां तक, यहां तक हुआ था यह, 65% कवर, अभी वहां तक बहुत दूर तक है, और चारों तरफ गाओं में देखिये, हरी-बरी बादियां, और सामने देखिये, हि तो चारों तरफ देखिए केमरा गुहाँ तो हरी बाद यही नज़र आती हैं और पूरे लेंटर बाद देखिए रेलिंग लगाई हुए इनोंने कि छोड़े बच्चे हैं गार पे और टॉप से कुछ इस तरह का दिख रहा है आंगन मगेरा तो यह था मेरे ताओ जी का बहुती आलिशान और भव्य मकान और कैसा लगा आप लोगों को जरूर बेताएगा हमें कमेंट वॉक्स में और यह वाला हमारा लेंटर आप तो बस अब नहीं पर ही स्टॉप करता हूँ क्यूभी मैंने हर एक चीज को कबर कर लिए आप सभी लो तो यह था हमारा आज का ब्लॉग और आज के ब्लॉग में मैंने आप लोगों के साथ सेयर किया अपने ताओ जी के घर को अंदर से भी और भार से भी दिखाया और साथ के साथ आप लोगों को अपने गाओं के गाओं को भी दिखाया थोड़ा बहुत मनें तो यही मैं आसर रखता हूँ कि आप लोगों ने ब्लॉग को जुरूर पसंद किया होगा और रिक्वेस्ट भी आई उथी मैंने कमेंट पड़े हुए थे साइध अभी लेटास्ट की बात नहीं कर रहा हूँ दो या तीन मिने पहले तो बहुत सा रिक्मेंट आए होते तक्रीवन आठ या दस परसंद के तो उन्होंने बोला था कि आपने अभी तक अपने ताओजी के घर को हमारे साथ वीफली शेयर नहीं किया हुआ है तो प्लीज जब आप घर में जाओगे गाउ में जाओगे तो हमारे साथ जरूर शेयर किजिए घा तो आज मैंने उनकी रुकेस्ट को पूरा भ रही फेमिली को देखना और उनके घर को देखना तो अभी मैंने अपने ताओग के अउनली घर को ही शेयर किया और बहुत ही जल्द उनकी फैमिली से भी आप लोगों को मिलवाओंगा तो यहीं कंटीनू बने रहे गा हमारे चैनल के ऊपर अगे आप लोगों के लिए जादा जादा लाइकन शेयर किजिएगा तो मिलते हैं अब नेक्स ब्लॉग में ही तब तक के लिए बबाई अपना ख्याल रखेगा टेक क्या एंड बाई बाई वंस अगें